Hey guys, welcome to my study Dost YouTube channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे हो। तो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता होगा, ये हमारी टॉप 1500 सीरीज़ का पार्ट नंबर 18 है। जिन भाइयों ने पार्ट 1 से लेकर 17 तक नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा physics top 1500 नाम से, तो वहाँ जाके आप हमारी सारी वीडियोस वन बाई वन देख सकते हो, या फिर आप हमारी playlist चेक कर सकते हो टॉप 1500 नाम से, तो आप वहाँ से भी हमारी वीडियोज़ वन बाई वन देख सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन आज की वीडियो का। कोशिकात्व के कारण द्रव नली में चढ़ेगा यदि स्पर्श कोण एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट है। बात करें इंग्लिश में, a liquid rises in a tube due to capillarity if angle of contact is. Option आपके सामने गिवन है, न्यून कोण, एक्यूट एंगल, अधिक कोण, ऑब्ट्यूज एंगल, 90 डिग्री या जीरो शून्य। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और जैसा कि आपको पता होगा, हम इसे एक मॉक टेस्ट यानी प्रैक्टिस सेट की तरह ले रहे हैं। तो जो भी आपका स्कोर रहे 15 आउट ऑफ, आज भी नंबर ऑफ क्वेश्चन 15 है, तो जो भी आपका स्कोर रहे 15 आउट ऑफ, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, यानी न्यून कोण होगा। बात करें इंग्लिश में तो एक्यूट एंगल आपका राइट आंसर होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Option number A will be right. Next question आपके सामने है, एक प्रणालिका में तार से धारा प्रवाहित हो रही है और प्रति इकाई लंबाई चक्र संख्या एन है, इससे प्रणालिका के अंदर की ओर उत्पन्न होने वाला चुंबकीय क्षेत्र बी है। यदि प्रति इकाई लंबाई चक्रों की संख्या टू एन कर दी जाए तो प्रणालिका में चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। बात करें इंग्लिश में, in a solenoid the current flowing through the wire is I and the number of turns per unit length is two N, sorry N. This gives a magnetic field B inside the solenoid. If the number of turns per unit length is increased to 2n, what will be the value of magnetic field in the solenoid? Option आपके सामने गिवन है, वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। काफ़ी इजी क्वेश्चन है भाई, क्वेश्चन दिखने में काफ़ी बड़ा है पर क्वेश्चन बहुत इजी है। मैं एक बार जूम कर दे रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो समझने में। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, टू बी, क्योंकि फॉर्मूला क्या होता है सोलिनॉइड का, बी बराबर होता है म्यू नॉट एन आई। अब नंबर ऑफ टर्न्स कर दिए हैं टू एन, तो मैग्नेटिक फील्ड है सोलिनॉइड का वो कितना हो जाएगा, टू बी हो जाएगा। तो I hope आप समझ गए होंगे, option number B will be right, two B. मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको आसानी हो समझने में। देखो फॉर्मूला क्या होता है, बी बराबर म्यू नॉट एन आई।
म्यू नॉट में कोई चेंज नहीं किया, आई में कोई चेंज नहीं किया, चेंज किया है नंबर ऑफ टर्न्स में, तो ये हो जाएगा टू एन, तो B directly proportional to two N. अब ये टू एन कर दिए तो मैग्नेटिक फील्ड क्या हो जाएगी, टू बी हो जाएगी, क्योंकि भाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो option number B will be right, two B. I hope आप समझ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स की हेल्प ले सकते हो, मैं उसका जल्द से जल्द रिप्लाई करूंगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक उभयोत्तल लेंस के फलकों की वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है, कांच का अपवर्तनांक 1.5 है, तो इस लेंस की क्षमता क्या होगी। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। बात करें इंग्लिश में, the radii of curvature of the faces of a double convex lens are 10 centimetre and 20 centimetre, the refractive index of the glass is 1.5, what is the power of the lens. तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। ऑप्शन आपके सामने गिवन है, तो आराम से इसका आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। वीडियो पॉज कर लीजिए। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो इसका सॉल्यूशन मैंने नीचे लिखा है ताकि आपको आसानी हो समझने में। देखो लेंस मेकर का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन में F equals to mu minus one, one upon में R one minus one upon में R two. According to question हमें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी अपवर्तनांक कितना दे रखा है, 1.5, तो 1.5 माइनस वन। अब रेडियस ऑफ कर्वेचर पहला वाला दे रखा है 10 सेंटीमीटर और दूसरा वाला दे रखा है 20 सेंटीमीटर। हमेशा याद रखना जब बात की जाए डबल कॉन्वेक्स लेंस की तो पहला वाला रेडियस ऑफ कर्वेचर तो प्लस में ही रहता है, बट दूसरा वाला रेडियस ऑफ कर्वेचर वो माइनस में आता है। हमेशा याद रखना अगर डबल कॉन्वेक्स लेंस है यानी दो उत्तल लेंस दे रखे हैं तो पहला वाला तो प्लस में आएगा, जो सेकंड वाला रेडियस ऑफ कर्वेचर है यानी वक्रता त्रिज्या है वो माइनस में आएगा। हमेशा याद रखना। अगर ये अवतल लेंस होता यानी कॉनकेव लेंस होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, प्लस प्लस में लेते, बट कॉन्वेक्स लेंस में पहला वाला प्लस में दूसरा वाला माइनस में। I hope आप इस कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। बस इसी का क्वेश्चन में खेल है और कोई क्वेश्चन में इंपॉर्टेंस नहीं है। तो 1.5 माइनस वन, वन अपॉन में टेन माइनस और माइनस क्या हो जाएंगे, प्लस हो जाएंगे, तो प्लस वन अपॉन में ट्वेंटी। जैसे ही आप इसका एलसीएम लेके सॉल्व करोगे तो थ्री अपॉन में twenty, one point five minus one यानी पॉइंट फाइव, पॉइंट हटाओगे टेन आएगा नीचे यानी वन अपॉन में टू। अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो थ्री बाई फोर्टी निकल के आएगा और हमें क्या फाइंड करना है, पावर यानी शक्ति। तो वन अपॉन में एफ इसका फॉर्मूला होता है, हम लिख देंगे एफ की वैल्यू वन अपॉन में एफ, थ्री अपॉन में फोर्टी, और आपको पता होगा फोकल लेंथ किस में लेते हैं, मीटर में लेते हैं, इसलिए हम हंड्रेड का मल्टीप्लाई करेंगे। और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो प्लस का सेवन पॉइंट फाइव डायोप्टर आपका राइट आंसर आएगा, यानी पावर आएगी seven point five dioptre. I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो बात करें ऑप्शन की, तो option A will be right, seven point five dioptre. I hope आपका कोई डाउट नहीं रहा होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स की हेल्प ले सकते हो, मैं उसका जल्द से जल्द रिप्लाई करूंगा। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
और भाई इस वीडियो का टारगेट 85 लाइक्स है, तो सभी भाई लोग वीडियो को शेयर करना और लाइक तो अभी कर देना, क्योंकि आप बाद में लाइक करना भूल जाते हो, तो वीडियो अभी लाइक कर दीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जब तीन प्रतिरोधक प्रत्येक आर प्रतिरोध वाला समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं तब उनका परिणामी प्रतिरोध एक्स है। यदि तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़े जाएं तब उनका कुल प्रतिरोध क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने गिवन है। बात करें इंग्लिश में, when three resistor each having resistance R are connected in parallel, their resultant resistance is X. If these three resistance are connected in series then total resistance will be. Option आपके सामने गिवन है, वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और भाई ये वाला क्वेश्चन आपने कई बुक्स में देखा होगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। अरिहंत वगैरह करतार में काफ़ी बुक्स में आपने ये वाला क्वेश्चन पढ़ा होगा। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। I hope सभी ने इसका राइट आंसर सोच लिया होगा। इसका सॉल्यूशन मैंने नीचे लिखा है ताकि आपको आसानी हो समझने में। देखो इन पैरेलल कॉम्बिनेशन यानी समांतर क्रम में क्या होता है, वन अपॉन में आर, वन अपॉन में आर, वन अपॉन आर का ऐड करेंगे क्योंकि तीन दे रखे हैं हमें और उनका टोटल कितना दे रखा है, एक्स दे रखा है, यानी वन अपॉन में आर प्लस वन अपॉन में आर प्लस वन अपॉन में आर इक्वल्स टू वन अपॉन में एक्स। तो थ्री बाई आर इसका एलसीएम लेके थ्री बाई आर निकल के आएगा इक्वल्स टू वन अपॉन में एक्स। इसका क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आर की वैल्यू कितनी आएगी, थ्री एक्स आएगी। अब हमें किस में कनेक्ट करना है, सीरीज में। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन में दे रखा है कि हमें बाद में किस में कनेक्ट करना है, सीरीज में यानी श्रेणी क्रम में। तो आर क्या होता है, R one plus R two plus R three. अब आर की वैल्यू कितनी निकल के आई है आप देख सकते हो, आर की वैल्यू निकल के आई है थ्री एक्स, तो three x plus three x plus three x equals to nine x. तो आपका नाइन एक्स राइट आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर बात करें तो option number C will be right. I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिर भी कोई डाउट है तो आपको पता है आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तापमान में कोई परिवर्तन किए बिना द्रव अवस्था को गैस अवस्था में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है? विशिष्ट ऊष्मा धारिता, ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यमान, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा या शमन। बात करें इंग्लिश में, the amount of heat required to change a liquid to a gaseous state without any change in temperature is known as specific heat capacity, mechanical equivalent of heat, latent heat of vaporization या क्वेंचिंग। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। मैं एक बार क्वेश्चन जूम कर दे रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो समझने में। तो I hope सभी ने इसका राइट आंसर सोच लिया होगा। चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number C will be right, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। बात करें इंग्लिश में तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन इसका राइट आंसर होगा। ये भाई किसको डेफिनेशन रिप्रेजेंट करती है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन। बात करें हिंदी में तो वाष्पन की गुप्त ऊष्मा को क्या करती है, डेफिनेशन रिप्रेजेंट करती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यदि कोई बाह्य बल कार्यरत नहीं हो तो द्रव के बूंद का आकार नियंत्रित होता है। When there are no external force the shape of the liquid drop is determined by option A density of liquid, द्रव के घनत्व द्वारा, option B surface tension of liquid, द्रव के तल तनाव द्वारा, option C viscosity of liquid, द्रव की श्यानता द्वारा, या option D temperature of air only, वायु के ताप द्वारा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और जो भाई लोग आज चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, उसके बगल में होगा बेल आइकन। जैसे ही आप बेल आइकन पर क्लिक करोगे तो तीन ऑप्शन आपके सामने आएंगे, ऑल का, पर्सनलाइज्ड का और नन का। तो सभी भाई लोग ऑल वाले पर सेलेक्ट करना, इससे ये बेनिफिट होगा कि सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। ठीक है, तो सभी भाई लोग ऑल वाले पर सेलेक्ट करना। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right, surface tension of liquid, यानी द्रव के तल तनाव द्वारा। तो option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, पारा एवं साफ कांच के लिए स्पर्श कोण का मान होता है। The value of angle of contact of mercury and clean glass is, option आपके सामने गिवन है। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और भाई इस टाइप के क्वेश्चन navy में बहुत पूछे जाते हैं। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो भाई कौन सा एंगल होता है, ऑब्ट्यूज एंगल होता है। तो option number D will be right, 140 degree. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यदि गतिज घर्षण गुणांक म्यू के तथा स्थैतिक घर्षण गुणांक म्यू एस है तो साधारण if mu K is the coefficient of kinetic friction and mu S is the coefficient of static friction then generally, option आपके सामने गिवन है। तो आपको ये बताना है कि इन चारों कंडीशन में से कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, mu K होता है वो क्या होता है, लेस देन होता है किससे, स्टैटिक फ्रिक्शन से, यानी म्यू एस से। तो option A will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कण के गति द्रव्यमान का सर्वोत्तम परिभाषा दी जाती है। बात करें इंग्लिश में, the best definition of mass of a moving particle is given by its momentum, उसके संवेग द्वारा, इट्स काइनेटिक एनर्जी, उसकी गतिज ऊर्जा द्वारा, इट्स एक्सेलरेशन, उसके त्वरण द्वारा, या option D its velocity and displacement, उसके वेग एवं विस्थापन द्वारा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो भाई चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो इसका राइट आंसर होगा इट्स मोमेंटम, उसके संवेग द्वारा। तो option A will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मैं क्वेश्चन थोड़ा जूम कर दे रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो देखने में। काफ़ी स्टूडेंट्स बोलते हो कि सर दिखता नहीं है। A magnet of magnetic moment M and pole strength small m is divided into two equal parts, then magnetic moment of each part will be। बात करें हिंदी में, चुंबकीय क्षण m और ध्रुव शक्ति स्मॉल m का एक चुंबक दो समान भागों में विभाजित किया जाता है, प्रत्येक भाग का चुंबकीय क्षण होगा। बात करें ऑप्शन की, तो ऑप्शन आपके सामने गिवन है।
तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और भाई ये वाला क्वेश्चन इतना रिपीटेड है, काफ़ी टाइम रिपीटेड क्वेश्चन है भाई ये, चाहे आपका Airforce में पूछा हो या navy में पूछा हो, ठीक है। और आगे भी पूरे पूरे चांसेस हैं कि आपके आने वाले एग्जाम्स में पूछा जाए। और भाई जब आता है क्वेश्चन, क्वेश्चन में कोई चेंजमेंट नहीं होगा, ऑप्शन चाहे इधर से उधर हो जाए बट क्वेश्चन में कोई चेंजमेंट नहीं होगा, क्वेश्चन जैसा है वैसा ही रहेगा। तो इसका डायरेक्ट आंसर होता है, हमेशा याद रखना क्या हो जाता है, आधा हो जाता है, यानी एम अपॉन में टू हो जाता है। तो option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Heating a magnet at high temperature will, उच्च तापमान पर चुंबक को गर्म करने से वीकन इट, कमजोर हो जाएगी। ऑप्शन बी स्ट्रेंथन इट, मजबूत हो जाएगी। बात करें ऑप्शन सी की, रिवर्स इट्स पोलैरिटी, इसकी ध्रुवीयता उल्टी हो जाएगी। या option D have no effect, कोई प्रभाव नहीं होगा। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। थोड़ा भाई ये नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है, तो आपने अगर मैग्नेट का चैप्टर पढ़ा होगा तो आप इसको आराम से कर ले जाओगे। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। जब आप मैग्नेट को गर्म करोगे तो वो क्या हो जाएगी, कमज़ोर हो जाएगी। तो option number A will be right, weaken it. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, What are meter measures, watt hour meter से क्या नापते हैं, करंट यानी धारा। बात करें ऑप्शन बी की तो इलेक्ट्रिक एनर्जी विद्युत ऊर्जा, ऑप्शन सी वोल्टेज या ऑप्शन डी पावर यानी शक्ति। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number B will be right, electric energy विद्युत ऊर्जा। आपके Airforce के एग्जाम में पूछा गया था भाई ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। तो what are meter measures, electric energy यानी विद्युत ऊर्जा। Option number B will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, For which of the following house appliances magnet is an essential part. बात करें हिंदी में तो निम्नलिखित में से किस घरेलू उपकरण के लिए चुंबक एक आवश्यक हिस्सा है। चलते हैं इसके ऑप्शन की तरफ। तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका कॉलिंग बेल, कॉलिंग घंटी, ऑप्शन बी फैन पंखा, ऑप्शन सी वॉशिंग मशीन। बात करें ऑप्शन डी की तो ऑल ऑफ these, इनमें से सभी। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। तो भाई मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ these, क्योंकि जो मैग्नेट होती है वो कॉलिंग बेल के लिए भी आवश्यक होती है, पंखे के लिए भी आवश्यक होती है, वॉशिंग मशीन के लिए भी आवश्यक होती है। तो इनमें से सभी आपका राइट आंसर होगा, सभी के लिए क्या होती है, आवश्यक होती है मैग्नेट यानी चुंबक। तो option D will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, Light waves can be polarised as they, प्रकाश तरंगों को तरंगित किया जा सकता है क्योंकि वे ट्रांसवर्स यानी अनुप्रस्थ हैं। बात करें ऑप्शन बी की, ऑफ हाई फ्रिक्वेंसी उच्च आवृत्ति की हैं, या लॉन्गिट्यूडनल अनुदैर्ध्य हैं, या ऑप्शन डी रिफ्लेक्टेड। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। और ये वाला क्वेश्चन मैंने कराया हुआ है टॉप 1500 की क्लास में, तो आई होप सभी का सही जाना चाहिए ये वाला आंसर। तो चलते हैं इसके राइट आंसर की तरफ। तो option number A will be right, यानी ट्रांसवर्स यानी अनुप्रस्थ। तो option A will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ओम्स लॉ डिफाइंस, ओम का नियम परिभाषित करता है, किसको परिभाषित करता है? रेजिस्टेंस को, प्रतिरोध को, करंट ओनली धारा को, ऑप्शन सी वोल्टेज को, या option D both current and voltage को, करंट और वोल्टेज दोनों को। तो वीडियो पॉज करिए, आंसर सोचिए क्या हो सकता है इसका। मैं एक बार जूम कर दे रहा हूँ ताकि आपको आसानी हो देखने में, आप आराम से देख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आई होप सभी ने इसका राइट आंसर सोच लिया होगा। तो बात करें राइट आंसर की, तो जो ओम्स लॉ होता है वो किसको डिफाइंस करता है? करंट को और वोल्टेज दोनों को क्या करता है? डिफाइंस करता है, यानी परिभाषित करता है। तो option number D will be right. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आई होप आपके 15 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं। तो भाई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करना, आपका दूसरा काम है शेयर करना। आपको केवल और केवल एक जगह शेयर करना है, और वो भी मैं बता दूं आपको कहाँ शेयर करना है। आपको अपने फेसबुक अकाउंट को ओपन करना है और मेरी जो लिंक है आप लिंक Telegram ग्रुप से कॉपी कर सकते हो। Telegram ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप Telegram पर जाना, वहाँ से इस वीडियो का लिंक कॉपी करना और अपने फेसबुक पर पोस्ट कर देना लिंक को, ठीक है। तो आई होप सभी स्टूडेंट्स शेयर करेंगे मेरी इस वीडियो को। तो चलो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय बाय।